गुरु प्यारी साध संगत जी, बड़े ही प्रेम और सत्कार से बोली धन निरंकार जी। आज का टॉपिक है सेवा को कभी तौलो ना। प्यारी साध संगत जी, अक्सर कुछ लोगों को ऐसा भी कहते हुए सुना है कि हमने तो बहुत सेवा की, कुछ भी हासिल नहीं हुआ। तो दास यहाँ पर जब ये बात सुना तो एक विचार आया, ये सेवा को हमने कभी तौलना नहीं है, सेवा करते जाना है। सेवा करते जाओ, कुछ मत सोचो, जब भी निरंकार देगा छप्पर फाड़ के देगा। सब्र का फल मीठा होता है। सब्र किए जा बंदे तू, आश्रय पर निरंकार के सदा जिए जा बंदे तू। अंग संग तेरे निरंकार है, ध्यान इसी का धरता जा, फिक्र ये तेरी आप करेगा, जिक्र तो इसका करता जा। निरंकार ने जैसे रखा वैसे रह के शुक्र मना, जो भी होगा अच्छा होगा ऐसा मन में भाव बना। पूर्ण सदगुरु पर जब तेरा एतबार टिक जाएगा, भय चिंता से मुक्ति पाकर सब्र में तू रह पाएगा। तप और त्याग से जीने वाला दुनिया में यश पाता है, कह हरदेव हरि को भजन भाता और सुभाता है। तो हमने कभी सेवा को तौलना नहीं है, सिर्फ सेवा करते हुए चले जाना है, कुछ सोचना ही नहीं है। बस हमारी ड्यूटी है, एक सेवक का फर्ज है सेवा करना। सेवक को सेवा बनियाई, हुक्म बूझ परम पद पाई। बस एक ही सोच कि सेवा मिली है तो करना है। सेवा भाव से सबका दिल जीता जा सकता है। जब भी सेवा करने का मौका मिले चूको मत, तुरंत कर डालो। सेवा नसीब से मिलती है। सेवा जब भी करना तो कभी फल की इच्छा मत रखना। सेवा सबसे बड़ी इबादत है। और एक बात दास कभी कभी सोचता है कि सेवा मिले और ना करे तो फिर हमसे बड़ा बदनसीब दुनिया में और कोई नहीं। यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि अगर हमें सेवा मिल रही है और हम नहीं करते तो हमसे बड़ा बदनसीब बदकिस्मत दुनिया में और कोई नहीं। सेवा ईश्वर का वरदान है। ईश्वर जब खुश होते हैं तो सेवा मिलती है, और सेवा कोई कर ही नहीं सकता है। ईश्वर स्वयं घट में बैठ के सेवा करते हैं, करवाते हैं। सेवा करना हमारे बस में है ही नहीं और हम सेवा कर भी नहीं सकते। सदगुरु स्वयं सेवा करवाते हैं, घट को चुनते हैं, जो जिस लायक होता है उससे वो सेवा निरंकार सदगुरु करवा लेता है। तो हमें कभी मान अभिमान भी नहीं करना है कि सेवा हम कर रहे हैं। सेवा तो स्वयं गुरु करता है, स्वयं निरंकार कर देता है। दुनिया को लगता है कि सेवा हम कर रहे हैं। ये हमारी गलतफहमी है और हमारी भूल है। सेवा ये आप निरंकार करता है, सेवक को चुनता है कौन किस लायक है, और अगर लायक नहीं भी है, गुरु को सेवा लेना है तो उस लायक पहले गुरु बना देता है, बाद में सेवा लेता है। एक काबिलियत यही देता है, जो टैलेंट है निरंकार का टैलेंट है, यही सब कुछ देता है और करवाता है। तू करता है जगत का, तू सबका आधार। तो सेवा जब भी मिले अपने आप को बड़ा भाग्यशाली मानना है। सेवा को कभी तौलना नहीं है कि हमने तो बहुत सेवा की, हमें कुछ नहीं मिला। सेवा कभी फल के लिए की ही नहीं जाती है। फल कारण सेवा करे तजे न मन से काम, कहे कबीर सेवक नहीं चाहे चौगुना दाम। कि वो सेवक नहीं अगर सेवा के बदले में कुछ पाने की इच्छा रखता है, बस सेवा एक ड्यूटी है, फर्ज है, कर्तव्य सेवक का, करते हुए चले जाना है। कोई कामना नहीं, कोई चाहना नहीं, बस सेवा मिली है तो करना है, कुछ सोचना ही नहीं है। ये सोचना है कि बस ये सदगुरु कृपा है, ईश्वर की कृपा है कि सेवा हमें मिल गई। सेवा मिल गई तो दो जहां मिल गया, हमें जीने का सिलसिला मिल गया। सेवा ना होती तो हम भी ना होते, कहीं कब्र में जाके चैन से सोते। अगर सेवा ना होती तो जीवन ही ना होता। सेवा ही तो जीवन है। पूरा जीवन जो मिला है वो सेवा करने के लिए ही मिला है। मानव का सारा जीवन ही सेवा होता है। सेवक को सेवा बनी आई हुकुम बूझ परम पद पाई। सेवा ही जीवन है, सेवा ही जीवन का सारा अंश है, सेवा ही सृष्टि का सार है, सेवा ही सब कुछ है। क्योंकि परमात्मा स्वयं सेवा करते हैं, सवेरे से लेकर शाम तक निरंकार खुद सेवाएं करते हैं, गुरु खुद सेवाएं करते हैं। सवेरे सूरज निकलता सेवा करता है, हवा पानी पूरी कायनात सेवा करती है, सृष्टि का जर्रा जर्रा सेवा करता है, सब सेवा में ही तो लगे हैं। और निरंकार जिसको सेवा करवाना होता है उसको चुनता है। सेवा सब कर भी नहीं सकते हैं, सबके बस की बात है ही नहीं। जिस पर गुरु कृपा होती है, जिससे गुरु चाहता है उसे सेवा करवा लेता है। तो गुरु कृपा है। अगर सेवा मिल रही है तो केवल और केवल गुरु की कृपा है। जो हम अगर वर्दी भी हमें मिली है सेवा दल की ना, गुरु की कृपा है। अगर हम सत्संग में जाकर झाड़ू मार रहे हैं, ये भी गुरु कृपा है। पानी पिला रहे हैं, कोई किसी प्रकार की हम सेवा कर रहे हैं, सब सदगुरु कृपा है। बिना सदगुरु की कृपा के सेवा मिलती ही नहीं है। सदगुरु जब खुश होते हैं तो सेवा देते हैं। बाबा हरदेव सिंह महाराज जी ने कहा कि सेवा का आनंद तो सेवा करने वाले ही ले सकते हैं। और सच्चे सेवक जो होते हैं सेवा को किसी दायरे में नहीं बांधते कि मैं खाली मिशन की ही सेवा करूंगा, खाली सत्संगत की ही सेवा करूंगा। बाबा जी ने समझाया कि जो हमारे सेवादार हैं पूरी दुनिया के लिए, पूरी मानवता के लिए हैं। हम पूरी मानवता के सेवादार हैं, ना हिंदू ना सिख ईसाई ना हम मुसलमान हैं। मानवता है धर्म हमारा, हम केवल इंसान हैं, हम हैं सेवादार। अक्सर दास ने ये भी देखा है कि हम केवल मिशन में ज़्यादा फोकस करते हैं, सत्संगत में ही ज़्यादा फोकस करते हैं, उसी में आएंगे तो सेवा करेंगे, बाकी दुनिया में कहीं और सेवा करने का चांस मिलता है तो वहाँ से हटते हैं, करनी करते हैं, सेवा नहीं करते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सब में निरंकार है, कोई भेदभाव नहीं करना है कि संसारी है निरंकारी है, कोई भेदभाव नहीं करना है। पूरी मानवता में ईश्वर है, पूरी ह्यूमैनिटी ईश्वर का रूप है। सत्संग के बाहर भी कोई मिले, कोई दुखी है, तकलीफ है, उसे हंसाएं, जो भी हमसे हो सकता है वो करें, सेवा करें, सबके चेहरे पर मुस्कान लाएं, कोई कैसा भी हो, सब में ईश्वर बस रहा है, सब में निरंकार है, चाहे उसने ज्ञान लिया हो या ना लिया हो, चाहे वो निरंकारी मिशन के साथ जुड़ा है या नहीं, हमें सबकी सेवा करना है। लेकिन अक्सर होता ऐसा नहीं है, हम केवल सत्संग में आएंगे तो बहुत सेवा करेंगे, सत्संग के बाहर निकलते ही अगर कोई परेशान है, कोई दुखी है, तो उसकी तरफ हम ध्यान भी देते नहीं है। फिर सेवा भाव कैसा? क्या उसमें निरंकार नहीं है? सत्संग के बाहर ठीक है उसने ज्ञान नहीं लिया है, लेकिन उसमें भी तो परमात्मा है। हमने सब में परमात्मा को देखना है, सब में ईश्वर को देखना है, क्योंकि हम एक सेवादार हैं, गुरु ने हमें सेवादार बनाया है। केवल एक दायरे में नहीं रहना है कि केवल हम सत्संग में ही सेवा करेंगे या निरंकारी मिशन के अंदर तो ही हम सेवा करेंगे, नहीं, पूरे संसार में जाके सेवा करना है। कहीं भी जहां भी सेवा का मौका मिले वहां जाकर सेवा करना है। सेवा ही जीवन है, मानवता की सेवा ही ईश्वर की पूजा है। नर सेवा नारायण पूजा। तो हमने सेवा करते हुए चले जाना है, निष्काम भाव से, कोई फल की कोई चाहना नहीं करना है, सेवा को कभी तौलना नहीं है। साध संगत जी प्यार से बोलिए धन निरंकार जी।